नमस्कार साथियों, न्यूज़ क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं। सरकार के नुमाइंदगे कहते हैं कि विश्व की अर्थव्यवस्था में मंदी की वजह से भारत की अर्थव्यवस्था में मंदी आ रही है, लेकिन अब आईएमएफ जैसी संस्था ने यह कहना शुरू कर दिया है कि भारत की अर्थव्यवस्था में मंदी की वजह से विश्व की अर्थव्यवस्था में मंदी आ रही है। आईएमएफ ने चालू वित्त वर्ष में भारत की जीडीपी ग्रोथ का अनुमान 6.1 से घटाकर 4.8 फीसदी कर दिया है। लगातार यह अंतर्राष्ट्रीय 9वीं एजेंसी है जिसने भारत की जीडीपी का अनुमान कम किया है। और इसके साथ एक और भी, एक और रिपोर्ट आई है ऑक्सफैम की, जो ये कह रही है आर्थिक असमानता पर कि भारत के एक फीसदी ऊपरी लोगों के पास तकरीबन बयालीस दशमलव पाँच फीसदी भारत की कुल संपत्ति में हिस्सेदारी है। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं वरिष्ठ आर्थिक पत्रकार परंजॉय। तो आईएमएफ का जो ये आकलन है कि जीडीपी गिरती ही जा रही है, इसकी क्या वजहें हैं?
देखिए, अभी स्विट्जरलैंड में डेवोस में विश्व विश्व के बड़े बड़े अमीर लोग पहुँच जाते हैं इस समय। हमारे देश के भी लोग वहाँ पहुँच जाते हैं। इस समय जितने जैसे गैर सरकारी संस्था होता है, ऑक्सफैम और मल्टीलैटरल की अलग अलग देशों का जो बड़ा संस्था है, जैसे आईएमएफ, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इन लोग भी वहाँ पहुँच जाते हैं। तो वहाँ पे Gita Gopinath जो आईएमएफ का जो मुख्य अर्थशास्त्री है, उनसे सवाल किया, पूछा गया, आपने क्यों कम कर दिया? पूरा विश्व में आप कह रहे थे कि पूरा विश्व का जो अर्थव्यवस्था है, इसमें 2019-20 वित्त साल में जितना आपने अनुमान किया था, जिस रफ्तार से बढ़ेंगे, आज आप कम कर दिया। और इसका कारण क्या है? तो गोपीनाथ जी ने कहा इसका 80 फीसदी इसके लिए कारण है भारतवर्ष का अर्थव्यवस्था में मंदी है, 80 फीसदी।
अस्सी फीसदी जिम्मेदार।
चीन, कुछ दिन पहले हम कह रहे थे भारतवर्ष चीन से भी ज्यादा हमारे देश का जीडीपी या सकल घरेलू उत्पाद चीन से भी जल्दी गिर बढ़ रहे हैं, मगर चीन जिस रफ्तार से बढ़ रहा है, आईएमएफ ने बढ़ा दिया, शून्य दशमलव दो फीसदी कर दिया और कहा कि छह फीसदी बढ़ेंगे। और सरकार जो कह रहे चार महीना में आईएमएफ ने उनका जो अनुमान है कि इस वित्त साल में आपने पहले कहा था कि छह दशमलव एक फीसदी, आप कह रहे चार दशमलव आठ, और फिर बोला ये चार महीने में क्या हुआ आपका? तो उन्होंने कहा कि देखिए आर्थिक मंदी आ रही, आ गया, और NBFC non banking financial corporate companies, इन लोग बहुत सारे कंपनी डूब गया, जैसे IL&FS infrastructure leasing and financial services, DHFL जैसे दीवान हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड, और भी ऐसे संस्था है।
corporation company, इनका काम क्या होता है संक्षिप्त बता देंगे?
इन्होंने पैसे देते हैं, ये बैंकों के तरह नहीं है, मगर ये लोन्स देते हैं मकान बनाने के लिए, अलग-अलग बुनियादी ढांचा के ढांचा के लिए, प्रोजेक्ट्स करने के लिए।
हम्म हम्म।
तो ये सारे कंपनी इसका जो खाता में जो दिखा रहे थे, इसमें जबरदस्त गड़बड़ किया इन्होंने, आज नहीं कुछ सालों से। और बड़े-बड़े हमारे देश के जो कॉर्पोरेट कैप्टन हैं वो चुपचाप बैठे थे। जब कंपनी डूब गया उस समय सरकार उठ गया, पूरा आप इसका बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को हटा दो, नया बोर्ड लगाओ, ऑन बोलो कैसे कैसे ठीक करोगे। तो देखिए आज भारतवर्ष के लिए, भारतवर्ष के अर्थव्यवस्था के लिए निवेश बहुत जरूरी है। अगर निवेश हो जाए, नहीं होगा तो युवाओं को नौकरी कहाँ से मिलेगा? तो इसीलिए यही Gita Gopinath जी जी पीयूष गोयल जब जेफ बेजोस आए थे, अमेजॉन का जो मालिक थे, बोला इसमें क्या बड़ा बात है, नो ग्रेट फेवर्स की वो कह रहे कि एक अरब डॉलर भारतवर्ष में निवेश करेंगे, बहुत सारे लोगों को नौकरी मिलेगा। तब उसके बाद कुछ भारतीय जनता पार्टी का प्रवक्ता ये भी कहा कि भाई जे, जेफ बेजोस तो वॉशिंगटन पोस्ट का भी मालिक है, और वॉशिंगटन पोस्ट जैसे अखबार जैसे वेबसाइट वो लगातार भारतवर्ष और मोदी सरकार का आलोचना कर रहे हैं। तो ये सब देख के हमारा भूतपूर्व जो वित्त मंत्री चिदम्बरम जी कहा कि अभी देखो आप लोग इनके खिलाफ कहने शुरू कर देंगे, मगर जो वास्तव है, अब वास्तव से आप ज्यादा समय दूर नहीं हट पाएंगे। और साफ बात है कि भारतवर्ष की अर्थव्यवस्था में जबरदस्त एक मंदी का दौर चल रहा है, और बहुत सारे लोग ये भी जो सरकार जो आंकड़ा दिखा रहे हैं कि साढ़े चार फीसदी हमारे अर्थव्यवस्था बढ़ रहा है, वो भी विश्वास करने के लिए तैयार नहीं है। और जब विदेश से ऐसे डेवोस जैसे एक जगह में बहुत सारे लोगों के सामने ये सब बात हो जाता है, यहाँ के लोग तब उनका नज़र में आ जाता है कि हाँ स्थिति बहुत गंभीर है, बहुत ही खराब चल रही है।
GitaGopinath ने अपने इंटरव्यू में इसी सवाल का जवाब देते हुए भी कहा कि रूरल डिमांड कम हो गया है। और आपने अभी निवेश दरों की बात की, निवेश दर भी उनतीस प्रतिशत के आसपास पहुँच गए हैं, जो 2018 में तैंतीस फीसदी हुआ करते थे और एक समय से बढ़ रहे थे जीडीपी के अनुपात में। और रोजगार, फिर महँगाई, बेरोजगारी, इन सबको लेकर के जो तस्वीर उभरती है, क्या लगता है कि आने वाले कुछ जो बजट आएगा वो कैसा बजट आएगा?
देखिए, बहुत सामने बहुत बड़ा चुनौती है हमारे वित्त मंत्री NirmalaSitharaman जी के सामने। ज़्यादा समय बाकी नहीं है, अभी पहला फरवरी में बजट पेश करेंगे। बाजार में और अखबार में एक ज़बरदस्त खबर चल रहा है कि एक नया भी वित्त मंत्री आने का एक संभावना है बजट के बाद, और अखबार ने के वी कामत जी का नाम भी छप दिया। मगर देखिए, जो भी बजट पेश करते हैं, NirmalaSitharaman जी बजट पेश करेंगे, सामने ज़बरदस्त आपके सामने चुनौती है। जो भी सरकार कह रहे हैं, लोग विश्वास करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि वित्त मंत्री, वित्त मंत्रालय के जो भूतपूर्व जो, जो मुख्य जो आर्थिक सलाहकार, उन्होंने खुद कहा कि हम ढाई फीसदी बढ़ा के देख रहे हैं। अर्थशास्त्री जैसे अरुण कुमार, वो कह रहे कि हमारे जो असंगठित क्षेत्र है वहाँ पे कैसे लोग आगे बढ़ेंगे, कैसे आप दिखाएँगे कि इसका ये बढ़ रहे हैं, क्योंकि तीन साल पहले जो जबरदस्त जो नोटबंदी का असर आज भी अर्थव्यवस्था के ऊपर पड़ रहा है। और आपने जो सवाल उठाया, अगर निवेश नहीं होगा तो रोजगार कहाँ से आएगा? और ये क्यों ग्रामीण इलाका में मांग नहीं है, पूरा देश में बहुत सारी चीज़ों का मांग कम हो गया। और जो एक बार जो इस समय जिस समय हम, हम गुजर रहे हैं, एक आश्चर्य स्थिति हम देख रहे हैं जो भारतवर्ष के इतिहास में कभी नहीं दिया, न कभी नहीं देखा हमने कि बिजली, इलेक्ट्रिसिटी, इसका भी मांग कम हो गया। और आप कहेंगे कि हाँ, जो, जो बिजली जो वितरण करते हैं, जो डिस्कॉम्स बोलते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज, इनका आर्थिक स्थिति बहुत खराब है और लोग रिन्यूएबल एनर्जी में जा रहे हैं, कोयला से जो बिजली उत्पादन है वहाँ से निकल के वो सूर्य के किरण से जो, जो, जो बिजली उत्पादन कर रहे हैं वहाँ पे हम जा रहे हैं। मगर असली बात यह है कि ये भारतवर्ष के इतिहास, इतिहास में कभी नहीं हुआ कि बड़े-बड़े जो बिजली उत्पादन करते हैं, जो बड़े-बड़े कारखाना है जो पब्लिक सेक्टर में है, जैसे NTPC, national thermal power corporation और भी ऐसे संस्थाएँ, वो खुद देख रहे हैं, मांग नहीं है, बिजली का मांग नहीं है, और बहुत सारा इलाके में कम भी हो गया, ये कभी नहीं हुआ। तो साफ साफ दिखाते हैं कि आर्थिक अर्थव्यवस्था में कैसे हमारे देश में जो मंदी का दौर चल रहा है ये कितना गंभीर है।
जर्जर होती अर्थव्यवस्था के साथ जो अभी ऑक्सफैम की रिपोर्ट आई है, जो ये कह रही है कि 10 प्रतिशत लोगों के पास भारत की कुल संपत्ति की तकरीबन 70 प्रतिशत से अधिक की संपत्ति है, तो आपको लगता है कि ये केवल पाँच छह सालों की चीजें हैं या कि अर्थव्यवस्था का मॉडल ही ऐसा है कि आर्थिक असमानता बढ़ती जा रही है?
देखिए, ये पाँच साल के बाद नहीं, पा-, पाँच छः साल के बाद नहीं, कुछ दशकों से ये चल रहे हैं और पिछले लगभग तीस साल, और जब आर्थिक उदारीकरण की नीति हमारे देश में लागू हो गया, आप बार-बार एक चीज के ऊपर आप कह रहे कि जीडीपी बढ़ाओ, इसका और जिस रफ्तार से बढ़ रहा है ये रफ्तार बढ़ा दो, ग्रोथ ग्रोथ ग्रोथ, मगर ये जो ग्रोथ ठीक है रफ्तार से बढ़ रहा है, इनका फायदा किसको मिल रहा है? जो अमीर लोग हैं उसको फायदा मिल रहा है। और जो ये ऑक्सफैम का रिपोर्ट यही डेवोस में इन्होंने पेश किया, एकदम आश्चर्य कुछ चीजों ने बताया, जो एकदम सबसे जो एक फीसदी जो एक प्रतिशत अमीर व्यक्ति है उनका जो संपत्ति है भारतवर्ष का सत्तर फीसदी, सत्तर प्रतिशत लोगों से ज्यादा है। सत्तर प्रतिशत मतलब पचानवे करोड़ से भी ज्यादा लोग <clears throat> वहां खत्म नहीं होता है। सिर्फ तिरसठ अरबपति भारतवर्ष में, 63 इंडियन मिलियनेयर जो कहते हैं, इनका जो सत, जित, इनका संपत्ति का जो इतना संपत्ति है, पूरा 2018-19 का जो वित्तीय साल है, जिस वित्तीय साल में जो केंद्र सरकार का जो आम बजट है जो चौबीस लाख बयालीस हजार दो सौ करोड़ है, इससे भी ज्यादा है। और जो ऑक्सफैम रिपोर्ट एक चीज उन्होंने बहुत जिस तरह से आंकड़ा दिखाया, ये बहुत ही एक भयावह स्थिति है। उन्होंने कहा जो घर में एक जो महिला जो काम करते हैं, बर्तन धोते हैं, झाड़ू पोछा लगाते हैं, ये कितने रोजगार करते हैं, और वो तुलना किया एक बड़ा company, tech company, technology company का जो एकदम टॉप में है, जो सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, वो कितने कमाई करते हैं। और आश्चर्य हो जाके कि ये जो टेक्नोलॉजी कंपनी का जो सीईओ है, हर सेकंड में एक सौ छह रुपया रोजगार करते हैं। वो दस मिनट में जितना रोजगार करते हैं, उनका अपने घर में जो, जो नौकरानी है, एक साल लग जाता है। एक साल में वो भाई साहब जो जितना उसका कमाई है, जो जितना उसका वेतन है, जितना आय है, ये महिला को बाईस हजार दो सौ सतहत्तर साल लगेगा यही रोजगार कमाने के लिए। तो जिस तरह से हम देख रहे हैं कि अमीर और गरीब के बीच जो दुराई है, जो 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 एक तरह असंतुलन है पूरा हमारा अर्थव्यवस्था में, ये एक भयावह स्थिति में हम पहुंच गए हैं कि जहां पे एकदम नब्बे फीसदी हमारे देश के लोग के पास सिर्फ पच्चीस दशमलव सात फीसदी पूरा देश का संपत्ति है और हजार से भी कम एक फीसदी लोग एकदम ऊपर में जो है उसके पास चार गुना संपत्ति है।
खाई,
और ये कितना दिन आप चल पाएंगे? एक आंकड़ा आप देखिए, एकदम ऊपर में जो दस फीसदी लोग हैं, चौहत्तर दशमलव तीन फीसदी पूरा भारतवर्ष का जो संपत्ति का जो कीमत है वो उनके पास है। एकदम ऊपर में जो एक फीसदी है, बयालीस दशमलव पाँच फीसदी नेशनल वेल्थ है। और एकदम नीचे जो आधा लोग हैं जो उनके पास तीन फीसदी भी नहीं है, दो दशमलव आठ फीसदी है। तो इस तरह से अगर हम आगे आगे बढ़ेंगे, अर्थव्यवस्था में, अर्थनीति में अगर हम सुधार नहीं करेंगे, बदलाव नहीं लाएंगे, तो हमारे देश में सामाजिक अस्थिरता, राजनीतिक अस्थिरता बढ़ेगा। आप आज देख रहे हैं सड़क में निकल गए हमारे देश के युवाओं, और इसका कारण क्या है? सिर्फ C A A, N R C, N P R नहीं है, ये बहुत बड़ा कारण है। हाँ, ये भी कारण है। साथ साथ जो अर्थव्यवस्था में जो मंदी का दौर चल रहा है, लोग युवाओं के सामने उनका भविष्य में एक तरह से सामने क्या देख रहे हैं, कहाँ से नौकरी मिलेगा, कौन निवेश करेगा हमारे देश।
आपसे अंतिम सवाल ये होगा कि आर्थिक असमानता के संदर्भ बिंदु से हम सोचें तो एक व्यक्ति को न्याय तो समाज नहीं दे पाता है और ना ही वो एक गरिमापूर्ण जिंदगी जी पाता है, तो ऐसा क्यों नहीं हो पाता कि आर्थिक असमानता, इनकम इनइक्वालिटी जैसा मुद्दा राजनीति के केंद्र में बन पाए?
ये बहुत ज़रूरी है और ये पूरा विश्व में लाना बहुत ज़रूरी है। ऑक्सफैम का रिपोर्ट और भारतवर्ष के उनका जो सीईओ है, जो अमिताभ बेहार है, वो बार बार यही बात कर रहे हैं, आपका पूरा जो आर्थिक नीति में बदलाव लाना बहुत ज़रूरी है, सिर्फ हमारे देश में नहीं, पूरा विश्व में। वो यही जो ऑक्सफैम का जो रिपोर्ट है टाइम टू केयर करके, ये लिखा हुआ है कि विश्व के सबसे अमीर जो दो हज़ार एक सौ तिरपन जो अरबपति है, इनका संपत्ति पूरा विश्व का साठ फीसदी लोगों के पास है।
तो ये अगर आप हम देखेंगे तो मतलब लगभग छियालीस करोड़ छियालीस नहीं 460 करोड़ लोगों के पास जितना संपत्ति है दो हज़ार एक सौ तिरपन अरबपति के पास है। और एक और आंकड़ा है कि सबसे अमीर है विश्व में जो 22 लोग हैं, इनके पास जितना संपत्ति है पूरा अफ्रीका में,
हम्म। हम्म।
जहां चौवन देश है, सारे महिला, पूरा अफ्रीका, उनके पास जो संपत्ति है, 22 जो सबसे अमीर व्यक्ति है उनके पास ज्यादा संपत्ति है। तो ये जो आप असंतुलन देख रहे हैं ये पूरा भारतवर्ष में नहीं है, विश्व में भी है। मगर इसको जिस तरह से हमारे जो राजनेता है, हमारे देश के जो सरकार चला रहे, ये बात एकदम भूल जाते हैं। सिर्फ बार बार कह रहे हैं कि ग्रोथ चाहिए, ग्रोथ चाहिए, ग्रोथ चाहिए, हमारे सकल घरेलू उत्पाद का रफ्तार बढ़ना चाहिए, मगर इसका फायदा किसको मिल रहा है? सिर्फ अंबानी अडानी को मिल रहे हैं या आम आदमी को मिल रहे हैं?
शुक्रिया इस पर हमसे बातचीत करने के लिए। गरीबी और अमीरी की खाई से सोचिएगा, दुनिया की अश्लीलता पर आप शर्म महसूस करेंगे। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।